अस्सलाम वालेकुम Sk Rayan kitchen में आप सभी का वेलकम है। तो आज हम बनाने वाले हैं very tasty, very yummy and very delicious recipe. बच्चे बड़े सभी को पसंद आए ऐसी रेसिपी है, झटपट फटाफट से बन जाने वाली रेसिपी है। तो फिर देर किस बात की, चलिए चलते हैं फटाफट से प्रिपरेशन की तरफ। तो यहाँ पर देखिए हमने ले लिया है एक क्लीन बॉल और इसमें ले लेंगे हम दो तिहाई कप गुनगुना दूध और दो ही तिहाई कप हम लेंगे इसमें गुनगुना पानी। जितना दूध उतना पानी, यानी कि 120 ml। और यहाँ पर लिया है हमने एक बड़ा चम्मच पिसी हुई चीनी, दो चुटकी नमक और इसमें लेंगे हम इंस्टेंट ड्राई ईस्ट 10 ग्राम और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ड्राई ईस्ट उसे एक्टिवेट करने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर एक मिक्सचर इसका जो है तैयार कर लिया है सिर्फ आपके लिए। अब इसे हम साइड में रख लेंगे और एक बड़ा सा बाउल लेंगे और उसमें डालेंगे तकरीबन आधा किलो मैदा। तो यहाँ पर हम लेंगे एक चौथाई कप पिसी हुई चीनी, एक बड़ा चम्मच दही, दो बड़े चम्मच बटर और हमारा जो मिक्सचर हमने इंस्टेंट ड्राई ईस्ट का रेडी किया था वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से हम मिलाते हुए एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। अगर डो बनाने में आपको मुश्किल आए या फिर जो डो है वो सख्त हो जाता है अगर बनाते वक्त, तो आप इसमें गुनगुना दूध या पानी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और ले सकते हैं, क्योंकि हमें इसे सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। तो अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद डो को हम प्लेटफॉर्म पर एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल के अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद डो को इस पर हम अच्छे से स्मूथ होने तक पाँच से छः मिनट के लिए गूंथ लेंगे और इसे हम इस तरह से स्क्रैचिंग करते वक्त गूंदना है। तो देखिए यहाँ पर स्क्रैचिंग करते वक्त हमें पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और इस तरह से अंदर टक करते हुए इसे हमें एक बड़ा सा पेड़ा बना लेना है। अब हम एक बाउल में इसे रखकर एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल के इसे अच्छे से मिला देंगे और क्लिंग रैप से इसे अच्छे से हम कवर करके किसी गर्म जगह पर इसे हम रखेंगे तकरीबन आधे से एक घंटे के लिए या फिर फर्मेंटेड होने तक। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो बैटर है, हमारा जो डो है वो राइज हो चुका है माशाल्लाह से, बहुत बेहतरीन। इसे पंच डाउन करके हम बॉल में से इसे बाहर निकालेंगे। तो देखा ना फ्रेंड्स कितना अच्छे से हमारा जो है बैटर वो राइज हुआ है। अब प्लेटफॉर्म पे हम इसे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से गूँथ लेंगे और इसे अब बस इस तरह से हम दो साइज़ में कट कर लेंगे और एक बोल को हम फिर से एक बर्तन में रखकर ढक लेंगे और दूसरा बोल लेकर हम इसे अच्छे से इसका पेड़ा बनाकर डस्ट डाल के अब हम इसे बड़ी सी जितनी आपको जितनी साइज़ का डोनट बनाना है उतने साइज़ का एक बड़े से रोटी हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो इंच का जो है वो रोटी बड़ा सा बेल लिया है और इस तरह से ग्लास की हेल्प से तकरीबन तीन इंच का मैंने डोनट तैयार किया है और किसी भी बॉटल की ढक्कन से आप इस तरह से अंदर का भी जो है साइज़ कट कर सकते हैं। और देखा ना कितना आसान है, बिना मोल्ड के डोनट घर की कुछ सामान से इजीली बना सकते हैं आप। शेप देना कितना इजी है। तो बस अब इस तरह से हम सभी डोनट को तैयार कर लेंगे और एक प्लेट पर बटर पेपर लगाकर सभी डोनट को रख देंगे रेस होने के लिए और ढककर मसलिन क्लोथ से हम इसे साइड पर रख लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर एक बाउल में हम ले लेंगे पिसी हुई चीनी एक कप, आधा कप कोको पाउडर और इसमें लेंगे दो चुटकी नमक, एक टीस्पून लेंगे वेनिला एसेंस और एक चौथाई कप इसमें लेंगे दूध। दूध रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा दूध कम लग रहा है तो इसमें हमने दो बड़े चम्मच और दूध ऐड किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा चॉकलेट ग्लेस तैयार हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो देखा यहाँ पर हमारे डोनट जो है वो अच्छे से डबल हो चुके हैं। तेल को हमें मीडियम फ्लेम पर गरम करके उसे लो फ्लेम पर हमें जो डोनट है उसको फ्राई करना है और डायरेक्टली हमें इसमें चम्मच नहीं लगाना है जब तक कि वो नीचे से फ्राई ना हो जाए। तो देखिए फ्राई हो जाने के बाद नीचे से हमने उसे धीरे धीरे पलट लिया है और बस इस तरह से हम डोनट जो है धीमी आंच पर फ्राई करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सभी डोनट तैयार हो चुके हैं। अब हम चॉकलेट ग्लेज में इसे डिप करेंगे। तो देखा ना फ्रेंड्स कितना आसान है डोनट बनाना, very easy and very tasty. आप चाहे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं और बच्चों को बनाना चाहते हैं हैप्पीनेस के लिए तो इस तरह से आप इस पर स्प्रिंकल भी कर सकते हैं। तो बड़ा मज़ेदार और टेम्पटिंग सा लगता है हमारा डोनट देखने में भी और खाने में भी। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं मज़ेदार सी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।